नमस्कार, स्वागत है आप सभी का कार्यक्रम दिल से में। हर बार की तरह इस बार भी हम आपको अपने प्रदेश की जानी मानी हस्ती से रूबरू कराएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज का कार्यक्रम। देश की केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार, जिनके अधीनस्थ कई विभाग होते हैं, जिनके पास हाँ, ना, आज नहीं, कभी नहीं या फिर कभी कहने की कोई गुंजाइश होती है। लेकिन आज हम दुनिया के सबसे बड़े पब्लिक सेक्टर की बात करेंगे जिसके पास इन शब्दों की कोई अहमियत नहीं होती। जी हाँ, आज हम बात करेंगे भोपाल डिवीज़न के रेल प्रबंधक Shri Uday Borwankar जी। नमस्कार उदय जी, आपका हमारे कार्यक्रम दिल से में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
सर, हम आपसे आपके दिल की बहुत सी बातें जानेंगे, लेकिन हम आपसे जो जानना चाहेंगे आपके व्यक्तिगत जीवन के बारे में पहले, कि जो आपका जो करियर रहा है रेलवे में, इसकी शुरुआत आपकी कैसे हुई?
मेरा जो शालेय जीवन है वो बनारस में बीता और मेरे पिताजी भी रेलवे मैन थे। तो चूँकि वो रेलवे मैन थे तो स्वाभाविक रूप से हमारा एक, हमारी एक रुझान थी सरकारी नौकरी की तरफ। और उस समय ऐसा था कि बहुत ज़्यादा ऑप्शंस नहीं हुआ करते थे करियर के बारे में। तो या तो इंजीनियरिंग या मेडिकल या कॉमर्स, बहुत लिमिटेड ऑप्शंस होते थे। तो चूँकि मुझे इंजीनियरिंग सब्जेक्ट्स में दिलचस्पी थी तो स्वाभाविक रूप से मैं इंजीनियरिंग की तरफ थोड़ा सा झुका हुआ था। और 1986 में मैंने जो Indian Railways Institute of Mechanical Engineering है वो ज्वाइन किया और वहाँ से पास आउट होने के बाद 1990 में मैं रेलवेज़ में पोस्ट हुआ।
आप जिस पद पर हैं उस पर 24 घंटे आपको चौकन्ने रहना पड़ता है, तो इस बीच आप कैसे समय निकालते हैं कि जैसे हम आपको देख रहे हैं कि आप बहुत फिट रहते हैं, तो कुछ आ, क्या आपकी दिनचर्या रहती है?
देखिए, मुझे तो सवेरे जल्दी उठने की आदत है, तो इसलिए मुझे अपने एक्सरसाइज वगैरह के लिए समय आसानी से मिल जाता है और मैं जल्दी सो भी जाता हूँ रात को। तो एक डिसिप्लिन है लाइफ में, उसका मुझे फ़ायदा हो रहा है। लेकिन ज़्यादा श्रेय मैं इसके लिए मैं अपनी पत्नी को दूंगा, क्योंकि जो हमारा डाइट है और जो हम अगर कहीं गलत कुछ कर रहे हैं, अपनी सेहत की तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो वो फिर से हमें जैसे कंपास होता है अपना डायरेक्शन दिखाता रहता है, उस तरह से वो वापस खींच के सही रास्ते पे लाने का उनका काम है। तो ज़्यादा श्रेय परिवार को है।
परिवार में जैसे आप रेलवेज़ में आए हैं, क्या आपकी भावी पीढ़ी जो है आगे वाली वो भी रेलवेज़ को चुना है उन्होंने?
जी नहीं, मेरा एक बेटा है और मेरी पत्नी जो गृहिणी है अभी फ़िलहाल, वो फार्मेसी पढ़ी हुई हैं और बहुत सारी कलाओं में निपुण हैं, लेकिन अभी वो घर घर संभाल रही हैं। और मेरा बेटा जो है वो भी फार्मेसी ग्रेजुएट है और वो मैनेजमेंट पढ़ा हुआ है और वो कई चीज़ों में उसने बहुत अच्छी स्टडीज़ की हुई हैं। वो फॉर एग्ज़ाम्पल वो वास्तु शास्त्र में उसने पढ़ाई की हुई है और वो शेफ़ भी है, तो इसलिए <laughs> वो अपना करियर अभी बना रहा है।
और अब मैं जानना चाहूँगी आपका पर्यावरण को लेकर जो रुझान है, क्योंकि हमने कई आपके काम भी देखे यहाँ पर इस डिवीज़न में जो आपने किए, तो क्या ये जो एनवायरनमेंट के प्रति आपका लगाव रहा है, ये ओनली भोपाल डिवीज़न में आने के समय ही रहा है या उसके पहले से रहा है?
Railway के पास आपको पता है कि ज़मीन बहुत है और इसका हम लोग भरपूर सदुपयोग कर रहे हैं हमारे मंडल में। हमने जगह जगह पे जहाँ पे ख़ास करके पानी की शॉर्टेज है वहाँ हमने तालाब बनाए और उन तालाबों में हम जो बारिश का पानी है वो जमा करते हैं। और आपको ये जानकर अच्छा लगेगा कि कई जगहों पर जहाँ पे पानी की बहुत ज़्यादा शॉर्टेज होती थी और हम पीने का पानी तक ख़रीदते थे टैंकर से, अब हमें वो टैंकर से ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है और जो ज़मीन के नीचे का पानी का लेवल है वो अब काफ़ी ऊंचा हो गया है, काफ़ी ऊपर आ गया है। इसी तरह से हमने अलॉन्ग दी ट्रैक्स बहुत सारी बहुत सारी प्लांटेशंस किए, पार्क्स बनाए, नर्सरीज़ बनाई, गार्डन्स बनाए हैं और मास प्लांटेशन जिसको सघन वृक्षारोपण कहते हैं। तो मेरे मंडल में लगभग पंद्रह स्टेशंस पे हम लोगों ने थीम बेस्ड इस तरह के प्लांटेशंस किए हैं। जैसे मुख्यतः हमने नीम के पेड़ लगाए हैं क्योंकि नीम के पेड़ से पर्यावरण को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है।
तो इसके लिए जो कम्युनिटी को जो आप अवेयर करना है, बेसिकली अब आपका तो रेलवे विभाग ही इतना बड़ा है कि इतने सारे कर्मचारी उसमें काम करते हैं, तो अगर एक छोटे से डिवीज़न में भी अगर ये सब हो जाए तो बहुत अच्छे, तो उसके अवेयरनेस के लिए आप।
जी हाँ, देखिए हमारे मंडल में लगभग पंद्रह हज़ार कर्मचारी हैं, तो अगर हम एवरेज भी लगाएं तो करीब पैंतालीस पचास हज़ार लोग रेल परिवार के हैं। और हमारा जो एरिया है जो हमारा डिवीज़न का वो बहुत फैला हुआ है। जैसे इटारसी से खंडवा से अगर हम देखें तो खंडवा से इटारसी, भोपाल, फिर बीना तक है और उधर गुना, गुना से ग्वालियर, गुना से मक्सी, तो इसका फैलाव बहुत है। इस पूरे एरिया में हमारे रेलकर्मी कार्यरत हैं। तो उनको जब हमने इसमें इन्वॉल्व किया तो हमने जगह जगह जाके उनकी कॉलोनीज़ में, उनके स्टेशंस के आसपास प्लांटेशंस किए, सघन वृक्षारोपण किया और उन लोगों को भी उसमें इन्वॉल्व किया। तो ये बहुत सारे लोग अब उसमें जुड़ गए हैं। अब हमें उनको बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती और हम इसके आगे बढ़ चुके हैं। हम अब वर्मी कंपोस्टिंग जैसी चीज़ें या बायोडाइजेशन जैसी चीज़ें, इन चीज़ों में अब हम लोग काम कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म।
और सोलर में भी हमने एक बहुत अच्छा एक नया प्रकल्प अभी शुरू किया है बीना में, जिसमें हम लगभग 1.7 मेगावाट बिजली उत्पाद कर रहे हैं सोलर एनर्जी से। और वो उसमें यूनिक बात यह है कि वो सोलर एनर्जी हमारी ट्रैक्शन में जा रही है, जिससे कि गाड़ियाँ चलेंगी। अभी तक ऐसा कहीं भारतवर्ष में नहीं हुआ कि उस बिजली से गाड़ियों का परिचालन किया गया, ये पहली बार ऐसा हुआ है। और एक ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट है, बिल्कुल नया प्रोजेक्ट है और इस तरह के अब प्रोजेक्ट्स हम और भी जगह करने वाले हैं।
सर, जैसे आपने कोरोना से बचाव के लिए रेडियो और टीवी पे बहुत अपील भी किया था और उसी तरीके से हमने ये भी देखा था कि आपने बच्चों को भी मोटिवेट करने के लिए कंपटीशन भी रखा था, ड्राइंग कंपटीशन।
हमारे सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज है, पहले भी था और अब बहुत ज़्यादा सीरियस हो गया है कि लोग पब्लिक प्लेसेस पे जो स्पिटिंग की प्रॉब्लम है, तो ये जो प्रॉब्लम है इस इससे निजात पाना बहुत एक चैलेंज है। और आपको पता ही है कि इससे कोरोना का संक्रमण और भयानक रूप से बढ़ सकता है। हमने इसको एक पनिशेबल ऑफेंस भी बना दिया है रेलवे ने कि हमारे रेलवे प्रेमाइसेस में यदि कोई इस तरह से स्पिटिंग करता हुआ पाया गया तो उसको फ़ाइन हो सकता है, अरेस्ट भी हो सकती है। लेकिन उसके बावजूद भी सुधार बहुत कम हुआ, मैं कहूँगा पाँच सात परसेंट सुधार हुआ होगा। तो इसलिए हमने बच्चों को इन्वॉल्व किया, हमारी जो रेल परिवार के जो लोग हैं उनके बच्चों को, और एक पेंटिंग कंपटीशन कराई। इनफैक्ट अभी हमने दूसरी भी कंपटीशन कराई फैमिलीज़ के लिए। तो उसमें बच्चों ने अपने इनोसेंट वे में इतनी अच्छी अच्छी पेंटिंग्स बनाई और मैसेजेस दिए। एक पेंटिंग मैं आपको दिखाना चाहूँगा, साथ लाया था, जिसमें उन्होंने बच्चे ने ऐसे लिखा है कि स्पिटिंग स्प्रेड्स डिजीजेस, कोविड नाइन्टीन के बारे में लिखा है, नो स्पिटिंग प्लीज़। तो एक बच्चे का जो इनोसेंट एक डिपिक्शन है कि कैसे हमें साफ़ सफाई रखनी है।
जैसे अभी पेंडेमिक के टाइम बहुत कम ट्रेन्स चल रही है और उस समय जो पैसेंजर्स के लिए इतना strict checkup, medical checkup stations पर हुआ करता था, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि अब वो सब जो टेबल कुर्सी सब नदारद है, तो कैसे अभी तो ज़्यादा ट्रेन्स चलने लगी है।
किसी भी ज़िले से दूसरे ज़िले में अगर कोई बाहरी लोग आते हैं तो हमें ये एहतियात बरतना था कि कोई इन्फेक्टेड लोग ना पहुँचे, इसलिए हमने बहुत स्ट्रिक्ट प्रोटोकॉल्स बनाए थे राज्य सरकार के साथ समन्वय बनाते हुए। तो ये जो आप टेबल कुर्सी कह रही हैं वो बेसिकली राज्य सरकार के लोग थे, मेडिकल विभाग के।
हम्म, हम्म। अच्छा, अच्छा। जी।
और उसके बाद अब क्या हो गया है कि अब काफ़ी समय बीत चुका है और अब हमें बहुत हद तक पता है कि संक्रमण कैसे होता है, हमें क्या एहतियात बरतना है। तो अब मुझे लगता है और राज्य सरकार को भी यही लगता है कि अब जिम्मेदारी से हमें बिहेव करना है सभी नागरिकों को। लेकिन फिर भी मेरे मंडल में हम लोगों ने कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी का यूज़ किया है जो मेजर स्टेशन हैं हमारे, वहाँ पे हमने थर्मल इमेजिंग कैमरास लगाए हैं। तो आपको रुकना नहीं पड़ता कहीं भी चेकअप के लिए, आप चलते जाएं और थर्मल इमेजिंग कैमरा जो है एक बड़ी स्क्रीन पे आप व्यक्ति का चित्र दिखता रहता है और उसके माथे पे उसका टेम्परेचर भी दिखता रहता है स्क्रीन पे। यदि टेम्परेचर ज़्यादा है तो एक अलार्म बज जाएगा और यदि आपने मास्क नहीं पहना है तो भी एक अलार्म बज जाएगा, तो आप पकड़े जाएंगे।
अच्छा, ओके, तो बड़ी हाईटेक।
तो <laughs> जी हाँ, तो ये ये टेक्नोलॉजी है स्टेशनों पे और हम लोगों को रोक भी रहे हैं इस बेसिस पे।
हम्म, हम्म। और सर जैसे अब ट्रेन्स की बात की जाए तो इसमें अनऑथराइज्ड जो वेंडर्स है ये फिर से हमें हावी दिख रहा है, तो इसकी वजह से भी कोरोना बढ़ने के चांसेस।
देखिए, ऐसा है कि हमारे मंडल में भोपाल और इटारसी ये दो ऐसे बड़े स्टेशंस हैं जहाँ पे ये प्रॉब्लम थी कोविड के पहले, और हमने इस पे काफ़ी कार्रवाई भी की बहुत रेगुलरली। अब जब दोबारा जब ट्रेन्स शुरू हुई हैं फेज्ड मैनर में, तो ये हुआ है कि अभी तक हम लोगों ने खान पान की सेवाएं बहुत रिस्ट्रिक्ट कर रखी थी, स्टेशंस पर भी स्टॉल्स बंद थे। हमने जैसे एहतियातन लिनन भी विड्रॉ कर लिया है ट्रेन से। अब एसी कोचेज़ में आपको लिनन नहीं मिलेगा।
और अपना इंतज़ाम यदि आपको चाहिए तो अपने साथ आपको करना है। लेकिन हमने अभी बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस अभी इन्फोर्स की है, खासकर इटारसी में, और ये जो बदलाव आया है इसको अब हम सस्टेन करना चाहते हैं आगे भी, ताकि जब ट्रेन्स पूरी फुल फ्लो में भी हों तो किसी की हिम्मत ना हो कि वो इलीगल वेंडिंग करे, कम से कम हमारे मंडल में। इसके लिए आ, मैं ये भी सभी से निवेदन करूंगा आपके माध्यम से कि यदि किसी को कोई इस तरह की शिकायत होती है तो वो डायरेक्टली हमारी आ, जो सिक्योरिटी हेल्पलाइन है 182 टोल फ्री, उसके ऊपर कंप्लेंट करें या हमारे ट्विटर हैंडल पे कंप्लेंट करें और तुरंत कार्रवाई होगी उस पर।
तो सर हाँ, हम एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपसे और भी बहुत सी बातें करेंगे।
ये जगह तो इतनी नेचुरल हरियाली के साथ है कि यहाँ आने का मन बार बार करता है।
The whole ambience is good. It's a wonderful place to be.
Bhopal के आसपास जगह इससे अच्छी कोई नहीं मिलेगी। गूगल पे सर्च करें रिजॉर्ट्स नियर भोपाल तो नंबर वन चॉइस पे हरदम महुआ हाउस ही आता है आजकल तो।
दाल बाफले एंड चूरमा लड्डू, इसमें मज़ा ही अलग है और ये इतना प्यारा समा हो तो टेस्ट ऑलरेडी दुगना हो जाता है।
इतनी अच्छी फॉरेस्ट की जगह मैंने तो नहीं देखी इतने 65 years of my life. Wonderful place, everything wonderful.
Natural सब कुछ है, बहुत प्यारा एनवायरनमेंट है एंड लवली सराउंडिंग्स।
यहाँ तो ऐसा लग रहा है कि जैसे हम स्वर्ग में बैठे हुए हैं।
Good food, good place and good hosts.
पहली बार आए हैं but very unique place.
Picnic spot तो बहुत ही सुंदर है और जिस प्रकार से उन्होंने बनाया है,
ऐसा लगता है यहीं आके रहो।
अच्छे से इन्होंने डेकोरेशन भी किया हुआ है।
बड़े दिनों बाद दाल बाटी चूरमा खाया, Rajasthani churma is specially very tasty.
Perfect place for a winter afternoon to spend.
खाने में मज़ा आया, खेल में मज़ा आया,
पूल भी अच्छा लगा। बाकी जो ये नेचुरल इन लोगों ने डेवलप किया है ये भी काफ़ी अच्छा लगा।
This place is super awesome, it's super fun. Told all my friends come visit, हमेशा आइए यहाँ पे, बहुत प्यारी रिसोर्ट है ये।
जगह बहुत अच्छी है, मतलब जा जाके एक एडवेंचरस हो जाता है कि आप अंधेरे में एडवेंचर कर रहे हो। That's very good.
Break के बाद आपका फिर स्वागत है। और अब मैं जानना चाहूँगी अपने रेलवे में जो ग्रोथ हो रही है उसके बारे में आप बताएं कि जिस तरीके से हमारी देश की जनसंख्या बढ़ती जा रही है उसके अकॉर्डिंग क्या रेलवेज़ में भी उसी प्रोपोर्शन में ग्रोथ हो रही है?
जी हाँ, कैपेसिटी एक्सपेंशन जो है रेलवेज़ में वो बहुत बड़े पैमाने पे हो रहा है और इसमें तीन चार प्रकार के काम हो रहे हैं। एक तो जो हमारा नेटवर्क है रेलवेज़ का, उसमें पूरा विद्युतीकरण हो रहा है। तो हमारा टारगेट है कि अगले तीन वर्षों में पूरा हर एक कोना कोना रेलवे का इलेक्ट्रीफाई हो जाएगा। जैसे मेरा मंडल है, मेरे मंडल में भी हमारा इटारसी से भोपाल जो दो लाइंस थी वो तीसरी लाइन बन रही है और अब लगभग वो काम कंप्लीशन की तरफ है। बीना से भोपाल ऑलरेडी तीसरी लाइन बन के चालू हो चुकी है।
जी।
इसी तरह बीना से गुना जिसमें बहुत हैवी मालगाड़ियों का परिचालन होता है, उसमें सिंगल लाइन था, वो अब डब, डबलिंग हो रही है।
हम्म हम्म।
तो इस तरह से लगभग हर एक मंडल में जहाँ दो लाइन है वहाँ तीन या चार लाइंस बन रही हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इसी तरह से जहाँ सिंगल लाइन थी वहाँ डबल लाइन हो रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म।
और इसके साथ साथ ये ये जो सारे काम हो रहे हैं, इसके साथ साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट काम ये भी हो रहा है सेफ्टी के लिए कि जो हमारी सिग्नलिंग सिस्टम है वो भी टेक्निकली अपग्रेड हो रही है। उससे न सिर्फ सेफ्टी बढ़ेगी बल्कि जो एफिशिएंसी है रेल ऑपरेशंस की वो भी बढ़ेगी, कम समय लगेगा, फेलियर कम होंगे। तो इसलिए इस तरह से हम लोग अपनी कैपेसिटी बढ़ा रहे हैं कि अभी जो हमारा पिछले साल तक जो हमारा ट्रैफिक था मालगाड़ियों का, उसमें उससे लगभग 50 प्रतिशत तो हम लोग इमीडिएटली इस साल के अंत तक वृद्धि हासिल कर लेंगे। और इसके आगे भी हमारा एम है कि जो हमारा over the last few years जो ट्रैफिक हमारा रेल से रोड को चला गया वो हम वापस कैप्चर करें। तो रेल ट्रैवल अगले एक दो वर्षों में बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल और बहुत ज़्यादा एफिशिएंट होने वाला है, उसके लिए सारे ये काम चल रहे हैं।
और सर इसी में हमने देखा ऑटोमेटिक जो रिपोर्टिंग है उसमें कितना हम लोग आगे बढ़ चुके
ये ऑटोमेटिक रिपोर्टिंग दो तरह से होती है। एक तो हमारे जो लोकोमोटिव्स हैं उसमें एक सिस्टम लगी हुई है जिससे वो डेटा, वो गाड़ी जैसे ही स्टेशन से चलती है तो वो डेटा इमीडिएटली हमारे जो इंटरनेट के माध्यम से कैप्चर हो जाता है कि किस टाइम पे ये गाड़ी चली, बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम। और दूसरा, हमारे हर जगह पे हर स्टेशन पे डेटा लॉगर्स लगे हुए हैं जो ये डेटा कैप्चर करते हैं इलेक्ट्रॉनिकली, तो वो भी ये डेटा रिले कर देते हैं एक सेंट्रल सिस्टम को कि किस समय गाड़ी चली, किस समय रुकी। तो ऐसे में हमें मैन्युअली कोई भी अब टाइम कहीं एंट्री नहीं करनी पड़ती है। ये सिस्टम हमारे मंडल में लगभग 98 परसेंट ऑटोमेटिक हो रही है और जो दो परसेंट मैन्युअली होती भी है वो इस वजह से होती है कि सिस्टम में कुछ कई बार त्रुटियाँ होती हैं जिससे कि वो कैप्चर नहीं हो पाता, तो उस समय वो मैन्युअली होता है। लेकिन जो मैनुअल एंट्रीज भी होती हैं उससे चेक किया जाता है कि ये सही हुई या गलत
हैं। जी, मतलब क्रॉस चेक तो कर ही लेते हैं।
हुई। तो लगभग शत प्रतिशत ये अभी ऑटोमेटिक रिपोर्टिंग ही हो रही है।
और सर हम अपने डिवीज़न की बात करें तो यहाँ ट्रेन की पंक्चुअलिटी कितनी हद तक सुधर गई है?
पंक्चुअलिटी हमारे मंडल में, जो भोपाल मंडल में पंक्चुअलिटी लगभग 2018 तक 75 से 80 परसेंट के बीच में हुआ करती थी। पिछले वर्ष कोविड के पहले तक ये परफॉर्मेंस हम लोग 88 परसेंट तक ले आए थे, बहुत सारे सुधार करके। मेरे मंडल में आज की डेट तक इस महीने में निन्यानवे प्रतिशत से अधिक पंक्चुअलिटी चल रही है और पिछले महीने भी हमने 99 परसेंट प्लस पंक्चुअलिटी अर्जित की है। जो भी अभी लिमिटेड गाड़ियाँ चल रही हैं उसमें, और लेकिन अब ये है कि ये एक चैलेंज है और ये एक बेंचमार्क बन गया है, तो आगे के लिए भी हमें इसे मेंटेन करना है।
तो सर अपने भोपाल डिवीज़न की आपने क्या प्रायोरिटीज़ रखी है कि क्या आपको करना है जो पहले कभी हुआ नहीं और भविष्य में भी आप ऐसा चाहें कि वो जारी रहे?
एक तो हमारी ज्योग्राफिकल लोकेशन ऐसी है कि हम भारत के सेंटर में हैं, हमारी रेलवे नेटवर्क के भी सेंटर में है। हमारा जो रेलवे का नेटवर्क है वो एक क्वाड्रिलेटरल है, उसके दोनों डायगनल्स हैं, हम ठीक सेंटर में हैं। तो हमारी पोजीशन बड़ी अहमियत रखती है, क्योंकि अगर हमारे डिवीज़न में कहीं भी कोई भी गड़बड़ होती है तो नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट हर जगह उसका प्रभाव होता है और सभी को महसूस होता है। तो इसलिए हमारी रिलायबिलिटी बहुत ज़्यादा होनी चाहिए हमारे ऑपरेशंस की, तो वो हमें एक सबसे बड़ा चैलेंज है हमारे लिए। हमारी प्रायोरिटी ये है अभी कि हमारे डिवीज़न में जो भोपाल के इर्द गिर्द और इसी तरह से बीना और गुना वाली जो लाइन है, बीना से गुना, इसमें जो कम्यूटर्स का ट्रैफिक है वो बहुत ज़्यादा है। लोग अलग अलग वजह से पढ़ाई के लिए या व्यवसाय के लिए शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवल बहुत करते हैं और उनको पैसेंजर ट्रेन से जाना पड़ता है जिसकी फ्रीक्वेंसी बहुत कम है और वो बहुत स्लो हैं। हम इनको सबको इलेक्ट्रिक मल्टीपल यूनिट ट्रेन से रिप्लेस करना चाहते हैं, जैसे मुंबई सबर्बन में चलती हैं उस तरह की जो फास्ट ट्रेन्स हैं, तेज़ी से चलती हैं, जल्दी रुकती हैं और रिवर्सिबल हैं, इंजन नहीं घुमाना पड़ता है उसका। तो इस तरह की ट्रेन्स हम इंट्रोड्यूस करने जा रहे हैं और हमारा लक्ष्य है कि हम अगले वर्ष में ये सौगात भोपाल मंडल को देंगे।
ओके, मतलब जल्द ही हम देखेंगे यहाँ पर।
जी हाँ।
जैसा आपने बताया कि हम जल्द ही एक नई सौगात देखेंगे, तो ये भोपाल मेट्रो के साथ में इसका क्या कोऑर्डिनेशन रहेगा?
भोपाल मेट्रो का जो नेटवर्क है वो कई कई जगह हमारे रेलवे लाइन से उसका ओवरलैप है। जैसे हबीबगंज स्टेशन की जो प्लानिंग चल रही थी और पिछले वर्ष हम लोगों ने जब मेट्रो के प्लान्स देखे तो हम लोगों ने जो सिटी प्लानर्स हैं, टाउन प्लानर्स और सिटी पुलिस और भोपाल मेट्रो, इन लोगों से सबसे मीटिंग्स करके ये सुविधा बनाई है कि हबीबगंज स्टेशन से यदि कोई व्यक्ति बाहर निकलता है और उसे मेट्रो पकड़नी है तो वो उसे नीचे नहीं जाना पड़ेगा, सीधे ऊपर ही ऊपर वो ब्रिज से या मतलब उसे डायरेक्ट कनेक्टिविटी मेट्रो से मिलेगी।
हम्म हम्म।
और इसी तरह मेट्रो से अगर कोई व्यक्ति आता है हबीबगंज तो वो सीधे स्टेशन में एंटर कर सकता है। भोपाल में भी थोड़ा टाइम लगने वाला है मेट्रो को आने में, लेकिन ये सुविधा हम भोपाल में भी देंगे।
जैसे भोपाल डिवीज़न की आपने प्रायोरिटीज़ बताई, उसी में जो यहाँ के कर्मचारियों के लिए, विशेषकर महिलाओं के लिए आपने क्या किया है?
महिलाओं के लिए हमने एक बहुत बड़ा काम ये किया कि हमारे ट्रैक मेंटेनेंस विभाग में कई महिलाएँ थीं जिन्हें ये काम करने में बहुत असुविधा होती थी, तो हमने उनकी रिक्वेस्ट पे उनका कैडर चेंज करके उन्हें अलग-अलग विभागों में पोस्ट किया है जहाँ पे वो एक अपने काम अच्छे से कर सकती हैं, सेफ सेफ सेफ्टी महसूस करते हुए। और जहाँ तक संभव था हमने उनको अपनी जहाँ उनकी फैमिलीज़ हैं वहाँ पोस्ट किया है। साथ साथ महिलाओं के लिए जो वर्क प्लेस में कोई उनका हैरेसमेंट ना हो उसके लिए हमारे यहाँ एक निर्भया कमेटी है। और यदि कोई इस तरह की कंप्लेंट होती है तो उसमें इन्वेस्टिगेशंस होते हैं, लेकिन ऐसा ना हो इसके लिए भी हम लोग बहुत सारे प्रयास कर रहे हैं। महिलाओं के लिए बहुत कार्यक्रम कर रहे हैं और उसके इसमें हम कुछ प्रोफेशनल्स को भी एंगेज किए हुए हैं। जैसे एक साइकेट्रिस्ट को हमने एंगेज किया महिलाओं को वर्क प्लेस के बारे में अब खुद सेफ़ रह कैसे रहना है इसके बारे में समझाने के लिए।
कैसे रहना है इसके बारे में भी उन्हें मतलब अवेयर करने का जितना हो सके उतना आप लोग।
जी हाँ।
जैसे बहुत सी कैटेगरी में ऑनलाइन रिजर्वेशंस होते हैं, लेकिन इसमें हमारा जो पत्रकार कैटेगरी भी है जर्नलिस्ट वाला, इसमें अभी भी हमें सीधे टिकट काउंटर पर जाना होता है टिकट लेने के लिए, ऑनलाइन नहीं हो पाता। ये कब तक हो जाएगा? बल्कि उसमें हम ऑप्शन देख रहे हैं जर्नलिस्ट के लिए, लेकिन वो एक्टिवेट नहीं है। <laughs>
देखिए, ये आ, मेरे कार्यक्षेत्र से डायरेक्टली संबंधित नहीं है, मेरे दायरे में नहीं आता है, लेकिन ये बात मैं जहाँ जिस जिस लेवल पे ये बात डिसाइड होती है वहाँ तक मैं ज़रूर पहुँचा दूँगा। लेकिन हम हर चीज़ ऑनलाइन चाह रहे हैं और फिर उसके बाद हम जिम में जाते हैं और वॉक करने जाते हैं, उससे अच्छा है कि हम काउंटर पर जाएं और टिकट लें, स्वस्थ रहेंगे। <laughs> तो ये <laughs> जितना चलना चलना अच्छा है सेहत के लिए, लेकिन ये बात मैं आपकी सही जगह पे पहुंचा दूंगा।
मतलब हमें जाना चाहिए। बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद सर। अब मैं जानना चाहूँगी कि जैसे रेलवे में जो सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आता है वो गुड्स ट्रेन की वजह से आता है, बशर्ते पैसेंजर ट्रेन के बजाय। लेकिन हम देखते हैं कि जब किसी को भी अपना कोई भी सामान ट्रांसपोर्ट करना होता है तो वो ट्रेन के जो पार्सल ऑफिस या ट्रेन से वहाँ से न करते हुए रोड ट्रांसपोर्ट को अपनाता है, क्योंकि बिचौलिए इसमें रहते हैं जिसकी वजह से उन्हें वो महंगा पड़ता है बिचौलियों की वजह से। तो ये व्यवस्था कैसे सुधर सकती है?
देखिए, अभी हम लोगों ने सभी मंडलों में और सभी जोनल ऑफिसेज में एक बिजनेस डेवलपमेंट यूनिट बनाया है। इसमें जो संबंधित विभाग हैं उसके अधिकारी बिजनेस डेवलपमेंट यूनिट में हैं और उनका काम ये है कि रेलवे की जो सर्विसेज हैं, इस तरह की जो पार्सल है या फ्रेट लोडिंग है, इसकी मार्केटिंग करना, कस्टमर तक जाना, कस्टमर से पूछना कि आपको क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं और उसका निदान करना और उनके लिए और फैसिलिटीज़ इम्प्रूव करना। उदाहरण के तौर पे मेरे मंडल में जितने भी गुड्स शेड्स थे, जो माल गोदाम थे, वहाँ बहुत समस्याएं थीं। उसको हमने पिछले दो महीने में बिल्कुल उसका रूप बदल दिया है। इतनी अच्छी अब सब जगह सुविधाएं प्रोवाइड कर दी हैं, चाहे वो लाइटिंग हो, रोड अप्रोच हो, मर्चेंट्स रूम हो, सभी तरह की व्यवस्थाएं। जिस ट्रैफिक की आप बात कर रहे हैं, पार्सल ट्रैफिक, हाँ, वो बहुत कम वॉल्यूम में रहता है, लेकिन इस कोविड के पीरियड में हमने देखा कि जब रोड ट्रांसपोर्ट बंद हो गई थी तो हमने पूरी कोशिश की कि ये सारी सारा ट्रैफिक हम रेलवे से मूव करें और मंडीदीप से बहुत ज़्यादा पार्सल ट्रैफिक अभी पूरे देश में जा रहा है। इसमें ये डायरेक्ट लोडिंग हो रही है, ये बिचौलियों के माध्यम से नहीं हो रही है।
जी।
और ये पर्टिकुलर प्रॉब्लम ओवरकम करने के लिए रेलवेज़ अभी पिछले हफ्ते ही हम लोगों ने एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है, जिसमें आप डायरेक्टली लॉगिन करके आपको कोई भी सामान कहीं से कहीं भेजना है, कब किस समय आपको लोडिंग के लिए पार्सल वैन मिलेगी या मालगाड़ी मिलेगी, कहाँ पे है इस तरह की मालगाड़ी आसपास में, सारी चीज़ें, सारी जानकारी आपको उस वेबसाइट पे मिल जाएगी और आप डायरेक्ट ट्रांजैक्शन कर सकते हैं।
इसी तरीके से हम देखते हैं कि डिवीज़न में हम बॉटल नेक्स देखते हैं, जैसे कि जिसकी वजह से ट्रेन जनरली लेट हो जाती है। एक एग्जांपल तो रतलाम का ही है कि रतलाम से जब कोई भी ट्रेन आती है तो वो भोपाल और बैरागढ़ के बीच में 10 से 15 मिनट वहाँ रुक जाती है, और जिसकी वजह से जो आसपास के स्लम एरिया के लोग हैं वो उसके अंदर पानी भी भरने आ जाते थे। तो ऐसे और कहाँ ऐसे बॉटल नेक्स है जिनको कि आप
देखिए, इसका एक सिंपल उदाहरण मैं ये दूंगा कि जैसे आप फोर लेन हाईवेज़ बन रही हैं, लेकिन जहाँ जहाँ वो बाईपास हो जाती है वहाँ तो ठीक है, लेकिन जो वो जब वो शहर से गुजरती हैं तो ट्रैफिक स्लो हो जाता है। वैसे ही हम लोगों ने भी यहाँ पे अपनी कैपेसिटी बढ़ाई, बीना से भोपाल में तीसरी लाइन बना दी, लेकिन भोपाल में जब कनेक्शन करना था तो वो थोड़ा सा काम अभी बचा हुआ है। इसी तरह से हबीबगंज से भोपाल का थोड़ा सा काम बचा हुआ है। भोपाल एक बड़ा जंक्शन है तो वहाँ पे थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है लेआउट वहाँ का। ये सारे काम अभी अगले दो तीन महीने में संपन्न होने वाले हैं। निशातपुरा की जो आप आपने समस्या बताई, उसमें अभी कुछ बदलाव हुआ है ट्रैफिक पैटर्न में, जिसमें गाड़ियाँ अब निशातपुरा से ही बीना की तरफ चली जाएंगी, भोपाल टच नहीं होंगी, क्योंकि भोपाल आने के बाद फिर वो इंजन रिवर्स करने की के लिए समय लगता था और कैपेसिटी कम होने की वजह से भोपाल स्टेशन पर बीच में गाड़ियाँ रुकती थी, जो आपने कहा। साथ साथ हम निशातपुरा में एक पैसेंजर प्लेटफॉर्म डेवलप कर रहे हैं, जिसमें हमारा टारगेट है कि जनवरी तक हम उसको कमीशन कर लेंगे और फिर गाड़ियाँ निशातपुरा में हम स्टॉपेज देंगे भोपाल के बजाय, और वहाँ पे लोग एक नए स्टेशन के रूप में उसको यूज़ कर सकते हैं। एक बॉटलनेक हमारा जो घाट सेक्शन है इटारसी जाते समय बरखेड़ा से बुधनी तक का, जिसमें पहाड़ी से होकर ट्रेन गुजरती है, तो उसमें सावधानी से गाड़ी चलानी पड़ती है, तो स्पीड कम हो जाती है वहाँ पे, तो वो एक बॉटलनेक है, लेकिन वो एक नेचुरल बॉटलनेक है। उस सफ़र में लोग अगर प्रकृति का आनंद लें तो अच्छा है।
<laughs> ज़रूर, और लेते भी हैं ज़रूर।
जी।
और सर लास्ट में मैं आपसे जानना चाहूँगी कि रेलवे का पैसेंजर्स से क्या अपेक्षा है, कि पैसेंजर्स को क्या करना चाहिए, क्या अपेक्षाएं रखते हैं आप?
हमें उनसे बहुत छोटी छोटी अपेक्षाएं हैं। हमारे रेल परिसर को अपना समझें, अपनी प्रॉपर्टी समझें, उसका उसकी जो साफ़ सफाई करनी पड़ती है वो देश का ही पैसा खर्च होता है। हमें क्यों पैसा खर्च करना चाहिए साफ़ सफाई करने के लिए? हम खुद ही साफ़ सफाई मेंटेन रखें तो इतना पैसा ना खर्च हो, जगह जगह ना थूकें, सोशल डिस्टेंस मेंटेन करके चलें और टिकट लेके ही चलें। चलती ट्रेन में चेन ना खींचें, उससे असुविधा होती है, ट्रेन भी लेट होती है, लोगों को भी असुविधा होती है। एक और जो गांव के लोग हैं या इवन जो शहरों में भी, हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा इस तरह के इंसिडेंट्स होते हैं कि गायें और भैंस ये कट जा रही हैं, तो हमने एक बहुत अभी व्यापक अभियान भी चलाया हुआ है लोगों को एजुकेट करने के लिए कि अपने जानवरों को ऐसे खुला ना छोड़ें ट्रैक पे। आपके माध्यम से भी अपील करना चाहेंगे कि जानवरों की रक्षा करें, उन अपना उनको सेफ रखें। उससे ये एक अनसेफ सिचुएशन भी बचेगी, क्योंकि ट्रेन को ट्रेन का हादसा भी हो सकता है।
तो सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आज आपने बहुत सी बातें बताई और रेलवे कितना आगे बढ़ रहा है और रेलवे डिवीज़न ने क्या-क्या अर्जित किया है इस पेंडेमिक के समय, ये भी आपने बताया। तो आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। अगले हफ्ते हम फिर हाजिर होंगे, तब तक मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।